हेलो एवरीवन, मैं चंदन कुमार, आप लोगों का अपना यूट्यूब चैनल AC CLASSES में स्वागत है। तो आज मैं दोस्त triangle का इंट्रो बता दिए थे कि triangle kise kahte h, केंद्र क्या है, लंब केंद्र क्या है, परिकेंद्र क्या है, madhiyaka kya h, ये सब के बारे में बताया था। आज मैं एक्सरसाइज का क्वेश्चन देखता हूँ और ये जो आज क्वेश्चन करेंगे ना दोस्त, यही त्रिभुज से एकदम फिक्स है कि क्वेश्चन अगर पूछता है तो इसी प्रकार का देगा, एकदम फिक्स है। तो आज का जो क्वेश्चन होंगे आठ दस जो भी क्वेश्चन करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी और अच्छे से देखना है। और कहूँगा दोस्त कि क्वेश्चन के सॉल्यूशन देखने से पहले आप पीछे जाकर वीडियो लेक्चर इसका देखिएगा कि त्रिभुज के बारे में हमने क्या-क्या बताया, तब इस त्रिभुज, इस त्रिभुज का एक्सरसाइज देखने में आपको आसान होगी और समझ में आएगा। क्लियर मेरे दोस्त? तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। फर्स्ट बोलता है ना दोस्त, देखिएगा कि यदि किसी त्रिभुज एबीसी का ओ लंब केंद्रक, जी केंद्रक तथा एस परिकेंद्र है तथा एसजी का मान दिया हुआ है तीन सेंटीमीटर, तो ओजी किसके बराबर होगा? तो देखिए दोस्त, मैं एक प्रॉपर्टी बताए थे, वो देखिएगा। पहले तो हल में चलना है और जो दिया हुआ है ना वो लिख देना है। क्लियर? तो हल में हमें दिया हुआ है एसजी, एसजी का मान दिया हुआ है तीन सेंटीमीटर, ओजी का मान पूछ रहा ना, ओजी बराबर भाग। क्लियर दोस्त? और बोल रहा ना कि ओ लंब केंद्रक है, ओ है जो लंब केंद्रक है, वो क्या है? लंब केंद्रक, और जी केंद्रक है, लंब केंद्रक और जी केंद्रक है, जी क्या है? केंद्रक है, जी केंद्रक है, और जी एस क्या है दोस्त? एस परिकेंद्र है, एस क्या है? परिकेंद्र है। तो बस आराम से एगो प्रॉपर्टी बताए थे कि लंब केंद्रक, लंब केंद्र बटा परिकेंद्र, परिकेंद्र का जो रेशियो होता है ना दोस्त, दो बटा एक, यानी दो रेशियो एक होता है। अर्थात लंब केंद्र, लंब केंद्र हमारा दिया हुआ क्या? ओजी, अब परिकेंद्र एसजी बराबर दो बटा एक। एसजी का मान दिया हुआ है दोस्त, वो है एसजी का मान कितना? तीन सेंटीमीटर, ओजी का मान फाइंड आउट करना छोड़ देंगे, बराबर दो बटा एक। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ओजी इक्वल टू तीन दूनी छः सेंटीमीटर में है दोस्त, टोटल सेंटीमीटर। तो ऑप्शन कितना हो गया? तीन दूनी छः सेंटीमीटर। अब देखिएगा दोस्त कि छः सेंटीमीटर किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी, इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्त डी, अर्थात पहला का डी आंसर। बहुत ही अच्छे है ये प्रॉपर्टी, याद कर लीजिएगा। कभी-कभी क्या करेगा कि आपको ओजी का मान दे देगा, एसजी पूछ देगा, तो ऐसा ना समझना कि सेम देगा, इसको प्रॉपर्टी को एकदम समझ जाना है कि ओजी भी पूछे तो हम निकाल दें। क्लियर मेरे दोस्त? तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
तो अब क्वेश्चन नंबर सेकंड, सेकंड बोल रहा है दोस्त कि चित्र दिया हुआ है, आप लोग देख लीजिए क्वेश्चन से अच्छे से चित्र देख रहे होंगे। हाँ, तो इसी चित्र को देखकर दोस्त बोल रहा कि एबीसी में रेखा ए एक्स कोण बी ए सी का कोणार्धक है। कोणार्धक के मतलब कि वो कोण को आधे आधे भागों में बांट रहा है दोस्त। तो रेखाखंड ए बी आठ सेंटीमीटर है, ए सी दस सेंटीमीटर है तथा B X four point eight centimetre है, तो रेखाखंड एक्स सी का माप क्या होगा? क्लियर मेरे दोस्त? तो कुछ नहीं, जो फिगर क्वेश्चन में है वो फिगर से अगर चलें तो देखिएगा, पहले तो ये हमारा त्रिभुज है, ये त्रिभुज है क्या, ए बी सी। बोल रहा है ना कि कोण बी ए सी यानी ए कोण का अर्धक है, अर्धक एक्स है, अर्धक का मतलब ई कोण और ई कोण आपस में क्या बराबर। और बोल रहा ना कि ये आठ सेंटीमीटर है और ये दस सेंटीमीटर है और ए दिया हुआ है फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। क्लियर मेरे दोस्त? तो फाइंड आउट कर रहा है एक्स सी, इसका मान फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, ठीक। तो देखिए अर्धक का एक प्रॉपर्टी होता है दोस्त, वो प्रॉपर्टी यूज करेंगे आराम से बना लेंगे। वो होता है ना कि ए बी बटा A C equal to A B X बटा एक्स सी। कहने का अर्थ कि जिस कोण का अर्धक होता है ना उस भुजाओं का अनुपात वो जिसको जि, जिस भुजा पे जाता है गिरता है ना उसका अनुपात के बराबर होता है। क्लियर दोस्त? तो देखिए ए बी का वैल्यू आठ सेंटीमीटर, ए सी दिया हुआ है दोस्त दस सेंटीमीटर बराबर बी एक्स दिया हुआ है दोस्त फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर और एक्स सी का मान ज्ञात करना, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो आठ X C equal to four point eight centimetre गुने दस सेंटीमीटर, सबको सेंटीमीटर में लिख लीजिएगा। क्लियर? चलिए अब देखिएगा दोस्त, ये एक्स सी का अगर मान निकाल देना तो फोर पॉइंट एट गुने टेन अब बटा में एट, क्लियर, ये भागा आ जाएगा। तो देखिए इसको हटाएंगे तो बटा दस, दस से दस खत्म, एक कटेगा आठ छः का अड़तालीस, अर्थात एक्स सी का मान हो गया कितना, छः सेंटीमीटर। एक्स सी का मान कितना हो गया, छः सेंटीमीटर। और छः एक्स सी का ऑप्शन कितना है दोस्त, वो देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर सी सिक्स सेंटीमीटर, हाँ तो six centimetre option number C हो गया क्या आंसर। क्लियर? अब चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड बोल रहा ना दोस्त कि चित्र देखिए और बोल रहा कि एबीसी के माध्यिका एडी छः सेंटीमीटर, यदि आधार बीसी आठ सेंटीमीटर हो तो A B square plus A C square का मान ज्ञात करें। तो देखिए फिगर से ही इसका सारा सॉल्यूशन निकल जाएगा दोस्त। फिगर में दिया हुआ है ना कि ए बी सी, ए बी सी, और ये माध्यिका है, माध्यिका बोले हैं कि ये 90 नहीं होगा, ये जरूरी नहीं कि ये 90 है, लेकिन ये फिक्स है माध्यिका में कि ए और ए बराबर होगा। चलिए आई टोटल दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 4 और ये भी हो जाएगा 4। एडी भी दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर, एडी भी दिया हुआ है। क्लियर मेरे दोस्त? तो फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा ना, वो है कि ए बी स्क्वायर, चलिए हल में चलेंगे, फाइंड आउट है A B square plus B C square A C square, A B square plus A C square बराबर वाट क्या होगा, अर्थात ए दोनों के भुजाओं के वर्गों का योग क्या होगा। क्लियर दोस्त? तो ए जब माध्यिका रहे ना, तो हमें ये formula है दोस्त कि A B square plus A B square plus A C square बराबर होता है टू इंटू माध्यिका के स्क्वायर प्लस कोई साइड ले लीजिए दोनों बराबर, या तो आप बी डी ले लीजिए या सी डी ले लीजिए, अर्थात बी डी ले लीजिए या सी डी, यानी बी डी के ही स्क्वायर ले लेते हैं दोस्त। क्लियर? तो देखिए हमें इसका मान ज्ञात करना है A B square plus A C square का, तो टू इंटू ए डी का मान छः के स्क्वायर, बी डी का मान कोई एक चार के स्क्वायर, तो टू इंटू छः छः का छत्तीस प्लस चार चौ सोलह, देखिए दो गुने जोड़ देंगे ना दोस्त, छः छः बारह के दो बाकी एक तीन एक चार एक बावन, अब बावन दूनी एक सौ चार सेंटीमीटर, अर्थात A B square plus A C square बराबर हो गया एक सौ चार सेंटीमीटर। क्लियर दोस्त? ऑप्शन नंबर देख लीजिए, जो ऑप्शन नंबर है वो इसका क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन नंबर कितना एक सौ चार सेंटीमीटर डी। अब देखिए इसमें कंफ्यूजन क्या है कि एक है सेंटीमीटर स्क्वायर और एक है सेंटीमीटर, तो इसका आंसर सेंटीमीटर होगा दोस्त, क्योंकि एरिया निकलता है ना वो सेंटीमीटर स्क्वायर में निकलता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट चलते हैं question number four. Question number four बोल रहा है ना दोस्त कि यदि किसी त्रिभुज के, देखिएगा, यदि किसी त्रिभुज के कोणों का अनुपात वन अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा। क्लियर मेरे दोस्त? तो कोण का अनुपात दिया हुआ है, संगत भुजा का अनुपात पूछ रहा है। क्लियर? तो हम लोग टेंथ में पढ़े हैं sine theta, cos theta, tan theta, उससे अगर कोण रहता है ना तो उससे भुजा का अनुपात निकालते हैं। पता ना है दोस्त कि साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, लंब और कर्ण क्या है, त्रिभुज का भुजा है। तो इसी थ्योरी को अप्लाई करते हुए, इसी को हम यूज करके आपको इसका जब कोण दिया हुआ रहता था भुजा का अनुपात निकाल लेते हैं। क्लियर दोस्त? तो देखिए ये साफ साफ नहीं दिया है मेरे दोस्त, कोण का मान भी दिया हुआ है रेशियो में। देखिए बोल रहा कोणों का अनुपात, अर्थात कोण है ना वो रेशियो में दे दिया है, वो कितना रेशियो है, एक रेशियो दो रेशियो तीन। क्लियर? और बोल रहा ना कि भुजा का अनुपात क्या होगा, तो भुजा का अनुपात क्या होगा, तो हम तो निकाल लेंगे भुजा के अनुपात, पहले कोण पता करना। क्लियर? तो ये कोण का अनुपात निकालने के लिए हम जानते हैं दोस्त कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 है, तो आप आराम से कुछ नहीं कीजिएगा, अनुपाती राशि x, इतना मानना भी नहीं है, ठीक, अनुपाती राशि x मानना भी नहीं है, लेकिन हम बता देते हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव मारना है तो इतना क्यों डीपली जाएंगे। अनुपाती राशि x, तो इसीलिए हो जाएगा one x plus two x plus three x बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। क्यों दोस्त? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। अब देखिए ती, दो एक तीन तीन छः, छः एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स बराबर तीस डिग्री हो जाएगा दोस्त, छः तीन अठारह, तो एक्स के मान तीस डिग्री, कहने का मतलब कि एक्स इसको one x two x three x यही ना था, तो यहाँ पे हो गया कोण के अनुपात कितना, तो कोण के अनुपात हो गया कितना, तीस डिग्री अनुपात साठ डिग्री अनुपात नब्बे डिग्री। क्लियर? ऐसा हो गया ना। भुजा के अनुपात पूछता है, तो जब कोण अब जब मालूम रहे ना तो होता है भुजा के अनुपात बराबर दोस्त, भुजा के अनुपात बराबर होता है, अनुपात बराबर होता है दोस्त साइन थीटा का अनुपात, थीटा वन साइन थीटा टू और साइन थीटा थ्री, ये होता है theta one theta two three. कहने का अर्थ ना कि यही का अनुपात एंगल का मान साइन के रूप में निकालेंगे वही अनुपात हो जाएगा। तो ये साइन वन के मतलब साइन तीस डिग्री अनुपात साइन साठ डिग्री अनुपात साइन नब्बे डिग्री यहाँ पे दिया हुआ है दोस्त, तो इसी को तो रख रहे हैं। साइन तीस के मान एक बटा दो, साइन साठ के मान रूट थ्री बटा दो और साइन नब्बे के मान एक। क्लियर? कुछ नीचे नहीं तो एक। अब देखिए भुजा फ्रैक्शन में नहीं तो एलसीएम ले लेंगे ना, तो एलसीएम का ले लेंगे, नीचे दो हटाने के लिए ऊपर दो से गुना कर देते हैं, तो हो जाएगा दो गुने एक बटा दो रेशियो रूट थ्री बटा दो गुने दो और ये हो जाएगा रेशियो एक गुना दो। क्लियर दोस्त? ये देखिए दो से दो कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो हो गया one ratio root three ratio दो में एक से गुना करेंगे दो, अर्थात तो one ratio root three ratio two, यही हो गया भुजा के अनुपात। क्लियर दोस्त? भुजा के अनुपात। ये ऑप्शन नंबर मिला लीजिए one root B, option number कितना है दोस्त? तो ऑप्शन नंबर बी है, तो बी हो गया आंसर।
क्लियर। अब देखिए इसमें क्या होगा, ये, यही रेशियो चेंज कर देगा तो नहीं निकाल लीजिएगा, आराम से निकल जाएगा दोस्त। तो बेसिक समझना है, क्वेश्चन हूबहू नहीं आएगा। क्लियर। चलिए तो अब चलिए नेक्स्ट चल। हाँ तो दोस्त अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, अर्थात क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा ना कि यदि किसी त्रिभुज के कोणों का अनुपात हो तो त्रिभुज में सबसे बड़ा कोण कौन होगा। कितना इजी है दोस्त, अभी जो काम किया है ना वो एक ही स्टेप कर देना है और हो गया। कोणों का अनुपात दिया हुआ है ना, देखिए तो कोणों का अनुपात दिया हुआ है वो है एक अनुपात कोण का अनुपात। क्लियर। तो कोण का अनुपात कितना दिया हुआ है दोस्त, वो दिया हुआ है एक अनुपात थ्री अनुपात फाइव। तो सबसे बड़ा कोण क्या है, कौन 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 होगा। क्लियर। तो देखिए सबसे बड़ा कोण पूछ दिया ना तो कुछ नहीं करने जाना है, इससे आपको अनुपातिक राशि का मान निकाल के पांच से गुणा कर देना है, क्योंकि बड़ा पूछ रहा था, जिसका गुणज बड़ा वही कोण बड़ा। क्लियर। अब देखिए तो कुछ नहीं, इसको निकालने के लिए बोले थे अनुपाती राशि मान लेना है, तो माना कि अनुपाती राशि एक्स, अब माने उन्हें ना direct, direct one x plus three x plus five x बराबर कितना दोस्त, एक सौ अस्सी। अब देखिए ऑप्शन देखिए पाई के फॉर्म में दिया हुआ है, तो हमें पता है दोस्त कि एक सौ अस्सी तो डिग्री में होता है, लेकिन रेडियन में इसका मान पाई होता है। क्लियर। तो देखिए ये एक सौ अस्सी के जगह पे क्या रख देंगे, पाई रख देंगे। पाई के फॉर्म में ही है जब ऑप्शन, तो पाई के फॉर्म में ही निकालेंगे। तो देखिए तीन एक चार पाँच चार नौ एक्स बराबर पाई, यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे तो पाई बटा नौ, इतना ही छोड़ देंगे। अर्थात सबसे बड़ा कोण न पूछ रहा तो बड़ा कोण बराबर होगा जो अनुपात में बड़ा उसका कोण बड़ा, तब पाँच, तब बड़ा कोण पाँच गुने पाई बटा नौ, अर्थात फाइव पाई बटा नौ। आंसर हो गया दोस्त फाइव पाई बाई नौ, फाइव पाई बाई नौ कितना है, ऑप्शन नंबर बी, बी हो गया आंसर। क्लियर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सिक्स नंबर है दोस्त, वो है कि यदि देखिए बोल रहा है यदि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों एबीसी से डाले गए शीर्षलंब क्रमशः P one P two P three है तथा त्रिभुज का क्षेत्रफल डेल्टा है, तो P one minus one power plus P two के power minus one plus minus P three के पावर माइनस वन किसके बराबर होगा। तो ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, हल्का आपको समझ नहीं आता होगा कि ये पी के पावर माइनस वन क्या, तो कुछ नहीं है दोस्त, हमने पढ़ा था कि यदि ए के पावर माइनस एन है अर्थात तो वन बटा ए लिखेंगे, क्लियर, या वन बटा ए के पावर माइनस एन है तो इसको लिख देंगे ए के पावर प्लस एन, क्लियर। तो इसी फॉर्म में वो है, जैसे पी के पावर माइनस वन है तो हम इसको लिख देंगे वन बटा पी के पावर वन, क्लियर। तो बस यही है, कंफ्यूज नहीं होना है, हल्का घुमाया है और तो सब बेसिक ही है। बोल रहा है कि त्रिभुज एबीसी के शीर्ष एबीसी, तो आराम से बना लेना है त्रिभुज। क्लियर? चलिए त्रिभुज बना लिए ए बी सी, तीनों शीर्ष है दोस्त, और बोल रहा तीनों शीर्ष से डाला गया लंब शीर्ष लंब, तो शीर्ष लंब तो पता है ना दोस्त कि 90 डिग्री होता है। क्लियर? तो ए डाला, तो ए डाला गया क्रमशः पी वन, क्या है दोस्त पी वन पी टू, तो ये पी वन इससे डाल दिया ना दोस्त तो ये हो गया पी टू, और इससे ना डाल दिया दोस्त तो ये हो गया पी थ्री। क्लियर हो गया? तो बोल रहा ना कि आपको मान ज्ञात करना है दोस्त पी वन। चलिए हल में चलते हैं। हम्म, बोल रहा ना कि पी वन के power minus one plus P two के पावर माइनस वन, क्लियर, और माइनस पी थ्री के पावर माइनस वन का मान क्या होगा। क्लियर? तो बस कुछ नहीं करना है दोस्त, और इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है, त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है ना वो डेल्टा है। क्लियर? तो हम मान लेंगे कि ये भी जो भुजा स्मॉल में ए है, क्या दोस्त ए है यहाँ से यहाँ, और ए है ना दोस्त, ए नहीं इसको मान लेते हैं सी है, पी थ्री है ना तो सी, ई है तो इसको ए, और इसको मान लेते हैं बी। क्लियर? चलिए और एगो आप लोगों को बताते हैं एकदम यूनिक चीज कि अगर कोई प्लॉट है दोस्त, मान लिए कि ये कोई प्लॉट है, क्लियर, अगर हम इधर से इसको देखेंगे तभी इसका एरिया वही रहेगा जो इधर से देखेंगे, या इधर से भी देखेंगे तो इसका एरिया सेम रहेगा, या इधर से भी देखेंगे तो इसका एरिया सेम रहेगा, क्योंकि एरिया चेंज नहीं हुआ होगा, आप डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं, तो डायरेक्शन चेंज करने से एरिया थोड़ी चेंज होगा। तो वही यहाँ पे लागू करेंगे, एक बार इधर से एरिया निकालेंगे triangle के, एक बार इधर से एरिया निकालेंगे triangle के, एक बार इधर से एरिया निकालेंगे triangle के। बोलिए ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि ऑप्शन में है ना दोस्त, वो परिमाप के रूप में दिया हुआ है। एस आपको पता है कि अर्ध परिमिति होता है त्रिभुज के, क्लियर? एस बराबर आप जानते हैं ना दोस्त कि A plus B plus C by two होता है, होता है ना। तो अर्ध परिमाप दिया हुआ के फॉर्म में ऑब्जेक्टिव पूछ रहा है दोस्त। तो देखिए क्या करेंगे कि हम पहले एरिया नीचे से निकालते हैं, तो त्रिभुज का एरिया डेल्टा से सूचित कर रहा तो निकालते हैं। तो देखिए तो ए लंब हो जाएगा और ए आधार। पहले आपको एक बात बोलते हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है दोस्त एक बटा टू गुने बेस, बेस के मतलब आधार गुने हाइट ऊंचाई। क्लियर दोस्त? तो देखिए हम पहले डेल्टा ई इधर से निकाल रहे हैं बीसी के तरफ से, तो एरिया हो जाएगा एक बटा टू गुने आधार बीसी, बीसी को ए माने हैं आधार, और ऊंचाई हो जाएगा दोस्त वो हो जाएगा क्या पी वन, या इसी को क्या ए पी ए पी वन बोल सकते हैं, तो पी वन ले लेते हैं दोस्त, क्लियर। अब देखिए ऐसा ही डेल्टा निकालेंगे, इधर से एरिया, इधर से एरिया निकालेंगे ना दोस्त, तो हो जाएगा एक बटा टू गुने बी गुने पी टू। फिर वैसा ही डेल्टा इधर से निकालेंगे ना दोस्त, तो एक बटा टू गुने सी गुने पी थ्री। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा हमको P one P two P three के ना मान पूछ रहा, तो यहाँ से P one P two P three के मान निकालते चलेंगे दोस्त। तो ये समीकरण फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, क्लियर दोस्त। तो समीकरण फर्स्ट से P1 के मान ज्ञात कर रहे हैं, क्लियर। तो देखिए P1 के मान ज्ञात करेंगे तो ये इधर हो जाएगा गुना में टू डेल्टा, टू डेल्टा आई बटा में भागा में आ जाएगा ए, अब बराबर हो जाएगा P1। यहाँ तक कोई दिक्कत दोस्त? कोई दिक्कत नहीं। और सही समीकरण सेकंड से P2 का मान निकाल रहे हैं, तो ये P2, P2 बराबर हो जाएगा ये दो इधर से गुना चल जाएगा टू डेल्टा, यानी डेल्टा नहीं यही त्रिभुज का एरिया है, अब बटा में क्या बी, बी, क्लियर दोस्त, क्या बी, तो इसका मान निकल रहा। अब देखिए ऐसा ही समीकरण तीन से दोस्त P3 का मान निकालेंगे, क्लियर। तो पी ए दो इधर गुना, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल दो से गुना, अब बटा में सी बराबर पी थ्री, क्लियर। और हमें ये P1, P2, P3 तो निकल गया, लेकिन इस फॉर्म में ना है दोस्त, अर्थात इसको पलट देंगे, तो पलट देंगे ना दोस्त, तो यहाँ पे देखिएगा कि P, ये P यहीं पे पलट देते हैं। देखिए ये P1 को हम लिख सकते हैं वन बटा पी वन, तो इधर पलटे तो इधर भी पलटा जाएगा, तो ए बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल हो जाएगा। और यहाँ पे भी पलटेंगे वन बटा पी टू, तो बी बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल, और यहाँ पे भी पलटेंगे वन बटा पी थ्री, तो हो जाएगा दोस्त सी बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल, क्लियर। तो बोलिए ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया कि अब ये फॉर्म में आ गया, क्योंकि इसको भी पलटेंगे ना तो वन बटा पी वन हो जाएगा, इसको पलटेंगे तो वन बटा पी टू, पी टू हो जाएगा, और इसको पलटेंगे तो वन बटा पी थ्री, क्लियर। मैंने पहले ही बताया था उधर एक फॉर्म वाले, तो ऐसे ऐसे पलट दिए, क्लियर दोस्त। अब क्या करेंगे ना कि जो ये दिया हुआ है ना वैसे इस पे पुट कर देंगे, अर्थात P one plus P two minus P three, है ना। तो देखिए आराम से ये पी वन को लिख सकते हैं ना इस फॉर्म में, वन बटा पी वन प्लस वन बटा पी टू माइनस वन बटा पी थ्री, अब पावर एक एक लिखिए या ना लिखिए, ऊपर माइनस में पावर, नीचे आवेगा तब प्लस में, तो इसका मान रख देंगे। तो वन बटा पी वन के मान है ए बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल प्लस वन बटा वन नहीं, पी टू के मान कितना है बी बटा बी बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल और पी थ्री के मान माइनस में वन नहीं सी बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल। क्लियर दोस्त? अब देखिएगा टू त्रिभुज टू त्रिभुज के क्षेत्रफल आपस में क्या एलसीएम लेंगे सेम, तो क्षेत्रफल सेम बटा ऊपर देखिए A plus B minus C आ गया ना, लेकिन ऑप्शन ऐसे नहीं देता है दोस्त, एस के फॉर्म में देता है। तो हम यहाँ पे जानते हैं, देखिए इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं, इसका भी काम हो गया, मिटा देते हैं। देखिएगा दोस्त, चलिए तो हम जानते हैं कि एस बराबर होता है दोस्त A plus B plus C by two, clear. तो अगर हम यहाँ से A plus B plus C का मान निकालेंगे तो टू एस बराबर A plus B plus C होता है ना। तो एस के फॉर्म में यहाँ पे ऑब्जेक्ट ऑप्शन है, तो हमको A plus B plus C तो नहीं है, लेकिन ए प्लस बी प्लस है, तो इसमें सी अपने मन से जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ए प्लस बी या प्लस सी अपना मन से जोड़े तो अपने मन से सी घटा देंगे, और एक पहले से माइनस में सी है, अब बटा में है दोस्त टू त्रिभुज के क्षेत्रफल। क्लियर। अब देखिएगा दोस्त A plus B plus C के जगह पे हम लिख देंगे टू एस, तो टू एस आई minus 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 two C बटा डेल्टा, अरे त्रिभुज के क्षेत्रफल, टू त्रिभुज के क्षेत्रफल। क्लियर। आप देखिएगा दोस्त ये टू टू ऊपर कॉमन, तो बचा एस माइनस सी और बटा टू त्रिभुज के क्षेत्रफल। यहाँ से देखिएगा दो से दो कैंसिल, अर्थात एस माइनस सी बटा त्रिभुज के क्षेत्रफल। क्या हो गया दोस्त आंसर। अब देखिए ये ऑप्शन नंबर कितना है, तो ऑप्शन नंबर सी है। ऑप्शन कितना है, सी है। एकदम इसको आराम से एक बार ना दो बार देखिएगा और समझ के बना लीजिएगा। कुछ नहीं किए हम, त्रिभुज के हर एरिया के तरफ से, माने हर डायरेक्शन के तरफ से त्रिभुज का एरिया निकाले परपेंडिकुलर चेंज कर करके, और उसके बाद क्या किए कि क्वेश्चन के अनुसार इसका मान पुट करके मान निकाल दिए। क्लियर। तो ये सब क्वेश्चन उलझने कब बन जाती है, जब ऑब्जेक्टिव में ऑप्शन उसी प्रकार से दे दे तब कुछ उलझने बन जाती है। अगर एस के फॉर्म में नहीं देता तो हम इतना भी करके आंसर ला सकते थे। क्लियर मेरे दोस्त? तो चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। सेवन नंबर, सेवन नंबर बोल रहा है ना दोस्त कि देखिएगा कि किसी त्रिभुज के तीनों भुजाओं से बराबर दूरी पर रहने वाली बिंदु का बिंदु पथ होगा।
तो देखिए दोस्त, किसी भी त्रिभुज से बराबर बिंदु पर रहने वाले बिंदु पथ क्या होगा? तो ऑप्शन है किन्हीं दो कोनों के अर्धकों का कटान बिंदु, शीर्ष से खींचा गया रेखा, किन्हीं दो भुजाओं के अर्धकों का कटान बिंदु, आधार का मध्य बिंदु। तो नहीं, भुजाओं का कटान बिंदु नहीं होगा, तो ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, किन्हीं दो कोनों के अर्धकों का कटान बिंदु, अर्थात क्वेश्चन नंबर सात का आंसर ए। क्लियर दोस्त? तो चलिए दोस्त, आज तक इतना ही क्वेश्चन के रहने देते हैं और नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन देखेंगे। क्लियर मेरे दोस्त? तो मन तन से पढ़ना है और दोस्त, और इसको triangle से ये सब क्वेश्चन है इसी टाइप के आएगा, तो छोड़ना नहीं है। क्लियर? यही सब क्वेश्चन है रैंक अच्छा दिलाती है, क्योंकि नॉर्मल जो कॉमन क्वेश्चन है वो तो सभी लोग बना देते हैं। क्लियर दोस्त? तो चलिए थैंक यू, आज इतना ही।